हाँ, कक्षा 11वीं के प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल इंडियस oft में, जहां पर मैं आपको सिखाता हूं class11 का account, class12 का account, B com first year का account और बिजनेस मैथमेटिक्स। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपका account का चैप्टर 12 विनिमय विपत्र, इसको आप प्रतिज्ञा पत्र भी कहते हैं। अब देखिए, विनिमय विपत्र में तो है बहुत सारे टॉपिक, पर पढ़ना क्या है, तो सबसे पहले तो आपको जानना है आधारभूत शब्द कि क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट है, जो स्टार करके आपको यहाँ पर दिया गया है, है ना। हर एक शब्द का अर्थ आपको पता होना चाहिए, मतलब पता होना चाहिए। हम जानेंगे विनिमय पत्र क्या होता है, विशेषता क्या है, परिभाषा क्या है, अर्थ क्या है, ठीक है, इनका नमूना क्या होता है, ये लोग बनते कैसे हैं, सब कुछ जानेंगे डिटेल से इस वीडियो में। फिर हम कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे, तो डिटेल से शुरू से पढ़ना है तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। शब्दावली के कुछ महत्वपूर्ण, अ, जो शब्द होते हैं जो आपको चैप्टर में पता होना चाहिए, वो स्टार में आपको दिए गए हैं। तो उनमें सबसे पहला है आपका विनिमय विपत्र, बिल ऑफ एक्सचेंज। विनिमय विपत्र एक शर्त रहित लिखित आदेश पत्र होता है जिसके द्वारा एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को या उसके द्वारा किसी निर्देशित या आदेशित व्यक्ति को निश्चित अवधि के पश्चात एक निश्चित राशि भुगतान करने का आदेश देता है। ठीक है, तो इतना बड़ा जो हमने पढ़ा वही है विनिमय विपत्र। ठीक, मतलब इसमें एक शर्त, एक कंडीशन लिखी रहती है जिसके अनुसार वो किसी को पैसे देगा या उसके द्वारा आदेशित किसी अन्य व्यक्ति को पैसे देगा, और वो पैसे कब देगा, एक निश्चित तिथि तक, 2 महीने के अंदर, 3 महीने के अंदर, ये तिथि उसमें अंकित होती है पहले से। तो आपने समझ लिया है ना, एक शर्त रहित लिखित प्रलेख है, प्रपत्र है, जिसके माध्यम से एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को पैसा दिया जाता है या उसके द्वारा आदेशित किसी अन्य व्यक्ति को एक निश्चित समय पर पैसे का भुगतान किया जाता है। ठीक है, अगला, लेखक या आहर्ता। <clears throat> यह वह व्यक्ति होता है जो बिल लिखता है तथा उस पर हस्ताक्षर करता है। लेनदार या विक्रेता के द्वारा ही देनदार को ऋण के भुगतान के लिए विपत्र लिखा जाता है। ठीक है, तो जो व्यक्ति पत्र लिखता है ना, उसको आप लेखक कहते हैं। वह एक देनदार को लिखता है ऋण का भुगतान करने के लिए।
अब है स्वीकर्ता। स्वीकर्ता एक देनदार होता है जो पैसे देने वाला है। तो यह वह व्यक्ति होता है जिस पर बिल लिखा जाता है, वह व्यक्ति बिल पर हस्ताक्षर करता है और भुगतान की स्वीकृति देता है। यह व्यक्ति देनदार होता है। तो मैंने बताया था आपको फर्स्ट में, जो इसमें लास्ट में बताया है कि जिस व्यक्ति को लिखा जाता है जो पैसे भुगतान करेगा, ये स्वीकर्ता या आहारी कहलाता है। आहारी, खतरनाक नाम। अगला है आदाता या प्राप्तकर्ता। अदाता या प्राप्तकर्ता वह व्यक्ति होता है जिसे भुगतान प्राप्त करने का अधिकार होता है। सामान्यतः बिल का लेखक ही प्राप्तकर्ता होता है, है ना। मतलब जिसने लिखा है कि पैसे का भुगतान करो, है ना, लेखक वही है उसका प्राप्तकर्ता। लेकिन कई बार ये होता है कि ये भले लिख रहा है, लेकिन ये ये भी बोल सकता है कि इस पैसे को जो तुम मुझे दोगे, मेरे द्वारा आदेशित एक व्यक्ति है, मैंने बोल दिया राम को दे देना, तो इसके द्वारा आदेशित अन्य व्यक्ति को पैसे देगा, तो अब जो प्राप्त करेगा वो आपका हो गया आदाता या प्राप्तकर्ता। ठीक, अब है प्राप्य बिल। लेखक, धारक या व्यापारी जि, जिसे विपत्र की रकम प्राप्त होती है, उसकी दृष्टि से यह प्राप्य पत्र होता है, है ना। रकम जिस विपत्र के माध्यम से प्राप्त होता है उसे हम प्राप्य पत्र कहते हैं। और जो व्यक्ति विपत्र पर अंकित रकम चुकाने की स्वीकृति देता है उसके उसकी दृष्टि से इसे हम देवी पत्र कहते हैं। ठीक है, तो पैसे मिलता है तो उसको प्राप्य पत्र, पैसे देने होते हैं तो उसको देवी पत्र कहते हैं। ठीक है, बस यही सामान्य रूप से इसको याद रखिएगा। वैसे ये सब शब्द नए नहीं, आप पहले भी इसको सुन चुके हैं, लेकिन अच्छे से याद आपको अब रखना है। ठीक है, अब है प्रतिज्ञा पत्र, प्रॉमिसरी नोट। देखिए प्रॉमिस नोट क्या होता है? वह लिखित विलेख जिस पर लेखक के हस्ताक्षर होते हैं और लिखने वाला यह शर्त रहित प्रतिज्ञा करता है कि निश्चित राशि निश्चित व्यक्ति को या आदेशित व्यक्ति को या वाहक को चुका दी जाएगी, है ना। तो प्रतिज्ञा पत्र वही है जिसमें जो देनदार होता है वो कहता है कि हाँ, एक निश्चित राशि एक निश्चित समय में उस व्यक्ति को या उसके द्वारा आदेशित किसी अन्य व्यक्ति या वाहक को चुका दी जाएगी। ये है प्रतिज्ञा पत्र। ठीक है, मतलब वो प्रतिज्ञा करते हैं कि मैं उस पैसे को चुका दूंगा। परस्पर सहायत सहायता सहायता करता विपत्र या अनुग्रह विपत्र। ऐसे विपत्र जो बिना किसी प्रतिफल के परस्पर आर्थिक सहायता हेतु लिखे जाते हैं। अगला है अनुग्रह दिवस। रियायती दिवस दे तिथि के बाद तीन दिन भुगतान की व्यवस्था के लिए और दिया जाना अनुग्रह दिवस होता है। तो कई बार होता क्या है, लोग टाइम पर नहीं चुका पाते तो वो एक अनुमति करते हैं, अनुग्रह करते हैं कि कुछ दिन का समय और मिल जाए। ठीक है, दो दिन तीन दिन के बाद ये वही है अनुग्रह दिवस। दर्शनी पत्र क्या होता है?
ऐसा विपत्र जिसका भुगतान प्रस्तुति पर या मांग पर तुरंत करना पड़े वो दर्शनी विपत्र होता है, है ना। तो जिसका भुगतान मांग करने पर या तुरंत करना पड़े उसको हम बोलते हैं दर्शनी विपत्र। हर एक को उसके नाम से याद रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो जितना मैंने पढ़ा ना बस उसी उसी को अगर आप दो तीन बार या हर एक दो दिन में सुन लेंगे तो आपको याद हो जाएगा, बस आप ध्यान से सुनो। अगला है मियादी विपत्र। मियादी, अब मियादी क्या होता है, इसको टर्म बिल बोलते हैं इंग्लिश में। अवधि की समाप्ति पर प्रस्तुत करने पर तुरंत भुगतान होने वाला विपत्र मियादी विपत्र या टर्म बिल कहलाता है। अवधि की समाप्ति पर प्रस्तुत करने पर तुरंत भुगतान होने वाला विपत्र, है ना, तो वही अवधि के समाप्ति पर प्रस्तुत करने पर तुरंत जो भुगतान हो जाता है वो मियादी कहलाता है। तो ये तो कुछ महत्वपूर्ण शब्द थे जो आपको पता होने चाहिए थे इस चैप्टर में। अब आगे विनिमय विपत्र का एक सही अर्थ आपको पता होना चाहिए, ठीक है, जो कि अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप ना कीजिए। हम्म। विनिमय विपत्र एक लिखित आज्ञा पत्र है जिसके माध्यम से देनदार एक निश्चित अवधि के बाद निश्चित रकम भुगतान करने की स्वीकृति लेनदार को प्रदान करता है। यह लेनदार के लिए उसके द्वारा दिए गए ऋण का लिखित प्रमाण है। भारतीय विनिमय साख प्रलेख अधिनियम अठारह सौ इक्यासी की धारा पाँच के अनुसार विनिमय विपत्र की परिभाषा इस प्रकार है कि विनिमय, यहाँ से स्पष्ट परिभाषा है, विनिमय विपत्र एक शर्त रहित लिखित एवं लेखक द्वारा हस्ताक्षरित आज्ञा पत्र है जिसमें विपत्र का लेखक किसी व्यक्ति विशेष को आज्ञा देता है कि वह एक निश्चित राशि स्वयं को या उसके द्वारा किसी आदेश व्यक्ति को अथवा विपत्र के वाहक को उसमें उल्लेखित राशि का एक निश्चित अवधि के पश्चात मांग पर भुगतान कर दे। ठीक, तो वही एकदम कॉमन चीज़ है। जब आप इसको दो से तीन बार या दस बार पढ़ेंगे ना तो ये आपको कंठस्थ याद नहीं समझ में आ जाएगा कि ये क्या होता है और क्यों लिखा जाता है। और आप अगर किसी भी परिभाषा का अर्थ समझ जाते हैं ना तो फिर ये आप खुद से दे सकते हैं थोड़ा सा बदल के। ठीक, तो अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं, लेकिन थोड़ा पढ़ो, कम से कम दस बार पढ़ो इसको, तो अपना कुछ नया बनाना नहीं पड़ेगा, हूबहू उसको आप लिख सकते हैं और थोड़ा मोड़ा आपका भी चल सकता है। अगला, शर्त रहित विनिमय विपत्र में कोई शर्त नहीं होती, अर्थात यह शर्त रहित होता है। आ, उसके बाद है लक्षण के दूसरे पॉइंट में लिखित या आज्ञा पत्र। यह लिखित आदेश पत्र है, अर्थात इसमें दी गई आज्ञा लिखित ही होती है। अगला है व्यक्ति विशेष, यह किसी व्यक्ति विशेष पर लिखा जाता है। उसके बाद है निश्चित राशि, विपत्र एक निश्चित राशि के लिए ही लिखी जाती है। उसके बाद है लेखक के हस्ताक्षर। विपत्र विपत्र पर विपत्र को लिखने वाले व्यक्ति के हस्ताक्षर होने चाहिए। छठवां पॉइंट है आपका, यह एक निश्चित अवधि के लिए लिखा जाता है, अतः विपत्र में अवधि का उल्लेख आवश्यक है। सातवां पॉइंट है आपका, विनिमय विपत्र सॉरी विपत्र की राशि का भुगतान। एक मिनट, इसको थोड़ा ऊपर कर दें। हाँ, विपत्र की राशि का भुगतान, विपत्र का विपत्र का भुगतान, एक मिनट। हम्म हाँ, तो हम पढ़ रहे थे विपत्र राशि का भुगतान। विपत्र का भुगतान चालू है कि नहीं? हाँ चालू है, ठीक। विपत्र का भुगतान विपत्र के लेखक को अथवा लेखक द्वारा आदेशित व्यक्ति या विपत्र के वाहक को प्राप्त होता है, ठीक है, है ना। मतलब विपत्र का भुगतान में आपको पढ़ना है कि वो मिलेगा किसको, तो जिस जिसको मिलना है उसको, या तो उसके द्वारा आदेश किसी अन्य व्यक्ति को या किसी वाहक को मिलेगा। स्वीकर्ता का हस्ताक्षर, तो विपत्र पर का हस्ताक्षर होना अनिवार्य होता है। इसके अलावा यह एक विकर्ष माना जाता है, है ना, मतलब इसके अभाव में यह विकर्ष माना जाता है, मतलब जो स्वीकार करेगा उसका भी हस्ताक्षर होना जरूरी है। मुद्रांक या टिकट, मियादी विपत्र पर मुद्रांक लगाया जाता है, ठीक है, जो तुरंत भुगतान होते हैं मांग पर, उस पर टिकट लगाया जाता है, ठीक। तो ये नौ लक्षण है इसके, विशेषता आप कह सकते हैं, गुण कह सकते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अब विनिमय पत्र के पक्षकार, लेखक या आहर्ता, तो पॉइंट ये है कि वह व्यक्ति जो विपत्र लिखता है और दाहिनी ओर नीचे की तरफ अपने हस्ताक्षर करता है तथा भुगतान का आदेश देता है, विनिमय पत्र का लेखक या आहर्ता कहा जाता है। ऐसा व्यक्ति प्रायः लेनदार कहलाता है, ठीक है। तो लेनदार या आहर्ता कौन है उसके बारे में आप पढ़ चुके हैं, उसी को यहाँ लिखना है आपको। फिर आपको आहारी भी पता है, स्वीकर्ता कौन होता है, है ना, वही जिसके लिए वो पत्र लिखा जाता है, देनदार वही है। फिर है आगता या प्राप्तकर्ता, वह व्यक्ति जो विपत्र का रकम प्राप्त करेगा वही आदाता या प्राप्तकर्ता कहलाएगा। तीनों आपने पढ़ लिया है, ठीक। अब विनिमय पत्र का आपको नमूना पता होना चाहिए, ठीक है। वैसे इसका नमूना आपके लिए मैंने तैयार किया हुआ है, पर ये आप नमूना पूरा ध्यान से देख सकते हैं, ठीक। ये एक तरह का अगर आप बैंक जाते होंगे तो इस टाइप का आपको जमा पर्ची वगैरह मिलेगा, ये लगभग उसी की तरह है पर थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर आपको पता है पहले नंबर पर लेफ्ट हैंड साइड में आपको इस अमाउंट को दिखाना होता है जो आपको भुगतान करना है या किसी से करवाना है। स्टाम्प लगाएंगे, यहाँ पर जगह का नाम और दिनांक लिखना अनिवार्य होता है। ये लाइनें लगभग सेम या थोड़ी सी अलग हो सकती है, जिसमें क्या लिखा गया है, आज से तीन माह पश्चात मुझे या मेरे द्वारा आदेशित किसी अन्य व्यक्ति को केवल पाँच हज़ार रुपये का भुगतान किया जाना है, जिसका प्रतिफल मुझे प्राप्त हो चुका है। तो दुर्गा प्रसाद सेवा में श्री ठीक है। तो जो आप लिख रहे हैं वो जिसके लिए लिख रहे हैं उसको इस तरह से बता देंगे और यहाँ पर आप अपना हस्ताक्षर कर देंगे, ठीक है। ये होता है एक विनिमय विपत्र का नमूना, ठीक। अब <clears throat> विनिमय विपत्र विपत्र के प्रकार को आप अलग अलग खंडों में भी पढ़ेंगे, डिटेल से मैं यहाँ नहीं बताऊंगा क्योंकि हम धीरे धीरे जब पढ़ेंगे तो सब कुछ आपको डिटेल से समझ में आएगा। अभी आप हवा में उड़ा देंगे सबको। तो विपत्र के मुख्यतः तीन प्रकार को बांटा गया है, जिसमें से पहला स्थान के आधार पर देशी विपत्र, विदेशी विपत्र, उद्देश्य के आधार पर व्यापारिक विपत्र, अनुग्रह विपत्र, अवधि के आधार पर दर्शनी विपत्र, मियादी विपत्र। फिर चौथा है आपका भुगतान के आधार पर वाहक विपत्र, आदेशित विपत्र। फिर है लेखा कर्म के आधार पर प्राप्त विपत्र और देय विपत्र। तो इतने सारे विपत्र हैं, जितने आपको टिक दिख रहे हैं ना उतने विपत्र हैं। तो दो दो चार दो छः दो आठ दस विपत्र, ठीक। अब मुख्यतः आपको बहुत ही कम चीज़ों को पढ़ना है जिसकी पंजीपृष्टि होती है। अब क्या है देसी, क्या है व्यापारिक विपत्र, सब यहाँ बहुत डिटेल से दिया हुआ है, ठीक है, जिसको आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस चैप्टर से थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों बेहतरीन तरीके से आते हैं एग्जाम में। तीन नंबर चार नंबर सबके क्वेश्चन आते हैं। तो हम सीधा भी प्रैक्टिकल पे आते हैं। हम्म ये प्रतिज्ञा पत्र का नमूना। इस स्थिति के दो माह पश्चात मैं महेश प्रसाद को उसके द्वारा हम्म वहाँ पर बताया जाता था कि आपको ये भुगतान करना है। यहाँ पर ये स्वीकर्ता लिख रहा है कि हाँ मैं भुगतान कर दूंगा। अब दोनों में अंतर भी है, तो एग्ज़ाम की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण आपका पॉइंट टॉपिक बन जाता है, इन दोनों का अंतर। तो अंतर बहुत सिंपल है, बस पढ़ते जाना, समझ में आते जाएगा। पहला है पक्षकार। विपत्र में तीन पक्षकार हो सकते हैं, लेखक, स्वीकर्ता और प्राप्तकर्ता। इसमें केवल दो पक्षकार हो सकते हैं, एक जो इसे लिखता है, दूसरा जिसको राशि प्राप्त होती है, ठीक है। लेखक विनिमय विपत्र को लेनदार लिखता है और इसको देनदार लिखता है। आदेश एवं प्रतिज्ञा। विपत्र में भुगतान का आदेश दिया जाता है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र में भुगतान करने की प्रतिज्ञा की जाती है, है ना। तो यहाँ पर आदेश का पॉइंट है, यहाँ पर प्रतिज्ञा का पॉइंट है। विपत्र में स्वीकर्ता या स्वीकृति लेनी होती है, सॉरी स्वीकर्ता की स्वीकृति लेनी होती है। प्रतिज्ञा पत्र में इस प्रकार की स्वीकृति आवश्यक नहीं है।
तो यहाँ पर लेना है, यहाँ पर नहीं लेना है, ठीक। क्या नहीं लेना है? स्वीकृति। विपत्र का लेखक विपत्र की राशि का प्राप्तकर्ता भी हो सकता है, जबकि इसमें लेखक कभी भी प्राप्तकर्ता नहीं बन सकता, ये बिल्कुल सही है। दायित्व, विपत्र में लेखक का भुगतान दायित्व उस परिस्थिति में होता है जबकि स्वीकर्ता विपत्र का भुगतान नहीं करता, जबकि प्रतिज्ञा पत्र में लेखक का ही भुगतान दायित्व होता है। टिकट मांगने पर देय विपत्र पर टिकट आवश्यक नहीं होती, किंतु अन्य विपत्रों पर टिकट लगाना आवश्यक है। प्रतिज्ञा पत्र में टिकट लगाना आवश्यक होता है, ठीक। अवलोकन, सॉरी आलोकन, विपत्र का अनादरण होने पर इसका आलोकन करा लेना चाहिए, जबकि प्रतिज्ञा पत्र में आलोकन की आवश्यकता की नहीं करती, आवश्यकता ही नहीं होती। अब कुछ पंजी प्रविष्टि होती है, नहीं इस चैप्टर में पूरा पंजी प्रविष्टि है, पर आपको टॉपिक वाइज जानना है। उसी तरह से एक और अंतर है प्राप्य पत्र देय पत्र में अंतर, ठीक है। मैंने एक छोटा सा अर्थ बताया था, जिसमें पैसा मिले वो प्राप्य पत्र, जिसमें पैसा देना वो देय पत्र है, ठीक है। तो यह विपत्र लेनदार या विक्रेता द्वारा लिखा जाता है, यह विपत्र देनदार या क्रेता द्वारा या स्वीकर्ता द्वारा लिखा जाता है। इस विपत्र को बैंक से बट्टे पर भुनाया जा सकता है, जबकि इस विपत्र के लिए यह संभव नहीं है। इस विपत्र की राशि लेनदार या धारक द्वारा प्राप्त की जाती है। इस विपत्र की राशि का भुगतान किया जाता है। इसमें विपत्र का बेचान किया जा सकता है और इसमें नहीं किया जा सकता। यह विपत्र व्यापार की संपत्ति होती है, यह दायित्व होता है। ऐसे बहुत सारे पॉइंट है, आप इसको पढ़ेंगे, ये बहुत सरल है, वन लाइनर है, तो आपको ये फटाफट पाँच मिनट में दस बार आप पढ़ सकते हैं और आपको याद हो जाएगा। तो पढ़ते जाइए, याद करते जाइए। चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके कुछ इंपॉर्टेंट पंजी प्रविष्टि पे, जो कि मैंने बताया था। पंजी प्रविष्टि समझना है, उसके बाद इसके सारे क्वेश्चन आप खुद ब खुद बना लेंगे। तो सबसे पहले लेनदार या लेखक की बही में क्या पंजी प्रविष्टि होती है, तो हाँ, विपत्र का लेखन एवं स्वीकृति जब हो जाती है तो प्राप्त विपत्र खाता विकलन किया जाता है। स्वीकर्ता के व्यक्तिगत खाते से जब उसका नाम देगा तो उससे बोल लेंगे, ठीक है। फिर स्वीकर्ता या देनदार की बही में क्या होगा, विपत्र की स्वीकृति का लौटा दिया जाएगा तो, तो लेखक का व्यक्तिगत खाता विकलन किया जाएगा देय विपत्र के खाते से।
ठीक, एग्जाम्पल के लिए एक प्रश्न है। एक दिसंबर 2000 को विशाल ने मेहुल को विशाल ने मेहुल को दस हज़ार रुपये का एक माल बेचा, है ना। बेचने वाला विशाल है, खरीदने वाला मेहुल है। उसी दिन उसने दो माह की अवधि का दस हज़ार रुपये पर एक विपत्र लिखा, जिसे मेहुल द्वारा स्वीकार कर लिया गया ना। तो विपत्र लिखा होगा विशाल ने, तब उसको मेहुल ने स्वीकार किया। दोनों की खातों में बही में पंजी पुष्टि कीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हम एंट्री करेंगे। अब इसको आप ध्यान से देखिएगा, मैं अब इसको हाईलाइट कर देता हूँ। Journal entry in the book of Vishal. Vishal की बहियों में उसने मेहुल को बेचा है तो वो मेहुल को विकलन करेगा विक्रय खाता से। ये कॉमन प्रविष्टि होती है किसी के भी खाते में, जब वो जिसको बेचा है उधार रूप से तो वो जिसको बेचा है उसको विकलन करेगा विक्रय खाता से। ये कॉमन आपको हर प्रश्न में करना है, याद रखना है, ठीक है। तो जब भी विक्रेता की पुस्तकों में एंट्री होगी तो वो क्रेता को विकलन करेगा विक्रय खाता से। और उसने विपत्र को स्वीकृति स्वीकृति कर दिया जो इसने लिखा था, तब प्राप्य पत्र खाता विकलन मेहुल से होता है, ठीक है। अब मेहुल के में क्या होगा, उसने खरीदा है, अब मैं खरीदने वाला हूँ समझ लो, तो मैं बोलूँगा क्रय खाता विकलन, विशाल से खरीदा हूँ तो विशाल से, ठीक है। अब विशाल को पैसे देने हैं इसलिए विशाल को विकलन कर देना है देवी पत्र से, क्लियर। बस तो दोनों तरह से ना आप सोचो, पहले बेचने वाले के हिसाब से सोचो तुम बेचने वाले हो ये समझ के, फिर अब अपने आप को सोचो तुम खरीदने वाले हो तो तुम खरीदने वाले के हिसाब से क्या पुष्टि करोगे। अपने माइंड को बस उस स्थिति में रख लो, फिर ये पंजी पुष्टि रटना नहीं पड़ेगा, ये आपको समझ में आ जाएगा। इसी तरह से विपत्र का अगर भुगतान हो जाता है तब मिलने वाले को रोकड़ मिलता है तो रोकड़ खाता विकलन प्राप्य पत्र से करता है, और देने वाला पैसा देता है देवी पत्र के माध्यम से दे रहा है तो देवी पत्र विकलन रोकड़ खाते से, ये इसकी पंजी पुष्टि होती है। तो बस एक एंट्री और एक्स्ट्रा बढ़ जाती है जो कि आप इसमें देख सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू में प्रश्न ये है कि एक सितंबर 2013 को एक्स ने वाई एक्स ने वाई को एक हज़ार रुपये की कीमत का माल बेचा, तुरंत एक विपत्र लिख दिया जिसमें एक माह बाद की तिथि में भुगतान करना था। वाई ने विपत्र पर अपनी स्वीकृति देकर एक्स को लौटा दिया, एक्स ने देय तिथि पर उसका भुगतान भी कर रख कर दिया, ठीक है। तो उन दोनों की पुस्तक में पंजी पुष्टि कीजिए। तो देखिए प्रश्न में ये ध्यान से पढ़ना है कि किसने किसको बेचा। तो एक्स ने वाई को दस हज़ार एक हज़ार रुपये की कीमत का एक माल बेचा, तो एक्स ने बेचा था वाई को, तो बेचने वाला एक्स है तो एक्स आपका लेनदार है। तो वो क्या करेगा, सबसे पहले वाई को बेचा था तो वाई को विकलन करेगा विक्रय खाता से, ठीक है।
दूसरा, अब उसने स्वीकृति कर लिया है विपत्र का, तो ये क्या बोलेगा, प्राप्य पत्र खाता विकलन बोलेगा, किससे, वाई से करेगा। अब जब पैसे मिल गया ना इसको टाइम पर, तो रोकड़ खाता विकलन प्राप्य पत्र से, ठीक। अब वाई के पुस्तक में पंजी प्रविष्टि करेंगे तो हमें याद रखना है कि इसने खरीदा है तो क्रय खाता विकलन एक्स से। अब विपत्र की स्वीकृति किया जाता है तो जिसको देना है उसको विकलन विपत्र से, तो एक्स विकलन दे विपत्र से। अब पैसा दे दिया गया है तो दे विपत्र विकलन, क्योंकि पैसा उसी में दिया जाएगा, रोकड़ खाते से। तो इस तरह से तीन प्रविष्टि होती है। इतना अगर आप कर लेते हैं। और रही बात कारण की, तो कारण आपको ऊपर हिंदी में थ्योरी में दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। बस इतना ही लिख देना है, फिर हो गया आपका। तो ये दो टॉपिक अगर आप बना लेते हैं ना, तो आगे के टॉपिक काफ़ी सरल है, उसको हम डिटेल से करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बस इतना ही। तो अभी का वीडियो आपको कैसा लगा, आई होप आपके मैंने 22 मिनट लिया है तो आपको मैंने मेन मेन थ्योरी बता दी और प्रैक्टिकल समझा दिया कि कैसे आप थोड़े से छोटे प्रैक्टिकल बना सकते हैं, जो कि छः नंबर के हैं, छोटे नहीं, छः नंबर के, चार नंबर के प्रैक्टिकल मैंने आपको समझा दिया। तो इन प्रैक्टिकल की तैयारी कीजिए, क्योंकि यहीं से आठ नंबर के भी क्वेश्चन बनने हैं, छः नंबर के भी, चार नंबर के भी, आपके 11वीं के लास्ट एग्जाम में, फाइनल में। तिमाही छमाही में तो, तिमाही में तो नहीं आता, पर छमाही में, अर्धवार्षिक में भी आ सकता है। तो ध्यान से पढ़िए, समझिए, थ्योरी को याद कीजिए, बाकी प्रैक्टिकल के लिए मुझ मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं आपको वीडियो बना बना करके उपलब्ध करा रहा हूँ ताकि आप घर बैठे अपनी तैयारी कर पाएँ, ठीक है। एग्जाम में जाने से पहले भी अगर आप इसको देख के जाते हैं ना दो से तीन बार और कॉन्सेप्ट याद रखते हैं तो आप खुद ब खुद बना लेंगे। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में आगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अभी के लिए बाय, thanks for watching. Video को टाइम पर पाना चाहते हैं, आगे के क्वेश्चन को देखना चाहते हैं तो subscribe channel and press the bell icon. Bye bye.